Hello everyone, welcome back to my channel once again. So मैं Pankaj Kumar इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ Codeforces round 826 rated for Div three का थर्ड प्रॉब्लम, जिसका नाम है मिनिमाइज द thickness. एंड ये इस कॉन्टेस्ट का फर्स्ट एंड सेकंड प्रॉब्लम के कंपेयर में काफ़ी अच्छा प्रॉब्लम है, ठीक है। सो आई विल रिकमेंड कि आप इस वीडियो को पूरा देखना एंड ढंग से देखना, एंड किसी भी तरीके का डाउट आपको बचता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, ठीक है। ओके, तो क्वेश्चन पे मूव करते हैं, बट बिफोर डेट अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को Subscribe करना नहीं भूलना। मैं यहाँ पे लीट कोड एंड Codeforces पे होने वाले ऑलमोस्ट एवरी कॉन्टेस्ट की वीडियो एडिटोरियल्स आपको प्रोवाइड करता हूँ, तो आप एक बार देख लेना, अच्छा बेनिफिशियल लगे तो आप Subscribe करके जाना, ठीक है। ओके, तो क्वेश्चन पे देखते हैं। अब क्वेश्चन ये कहता है कि आपके पास एक सीक्वेंस है ए, जो कि एन पॉजिटिव इंटीजर को कंटेन कर रहा है, ठीक है। Let's call a group of consecutive element a segment. तो आपको क्या करना है, कंटिन्यूअस एलिमेंट का, कंसेक्यूटिव एलिमेंट का सेगमेंट की बात की जा रही है। और एक सेगमेंट का डेफिनेशन यहाँ पे दिया हुआ है कि उसका जो फर्स्ट इंडेक्स होता है एल बताया गया, लास्ट इंडेक्स उस सेगमेंट का आर है। Basically A L to L R जो है रेंज हम जिसकी बात करते हैं वो है ऐसा कुछ, ठीक है। अब यहाँ पे ये पॉइंट है समझना, ये आप जानते हो। यहाँ पे बोला गया कि एक सेगमेंट जो है, सॉरी, एक जो आपको सीक्वेंस ए दिया हुआ है आपको सेगमेंट में ब्रेक करना है, सच डेट की जो हर एक एलिमेंट है किसी एक ही सेगमेंट में होगा, एंड सम ऑफ एलिमेंट जो होगा हर एक सेगमेंट का, तो एक सेगमेंट में तीन नंबर है, दूसरे सेगमेंट में चार नंबर है, तो ये तीन नंबर का सम और वो चार नंबर का सम दोनों जो होगा वो इक्वल होगा। तो सम ऑफ एलिमेंट जो सीक्वेंस, सम ऑफ एलिमेंट जो होगा सेगमेंट का वो इक्वल होगा, ठीक है। तो बेसिकली सेगमेंट का सम इक्वल होना। और आपको एग्जाम्पल एक यहाँ पे दिया हुआ है, तो आप देखोगे इस एग्जाम्पल में इस टोटल सम 300 है, इसको डिवाइड किया इसने कंटिन्यूअस में करना है, तो यहाँ से कुछ एलिमेंट उठाया तो दो एलिमेंट उठाया जिसका सम 100, फिर इसके बाद तीन एलिमेंट उठाया इसका सम भी 100, और फिर से 100, ठीक। तो अब बोल रहा कि ऐसे मैं क्या कर सकता हूँ, एक से ज़्यादा, एक तो ऑलमोस्ट एक, एक हमेशा होगा, एक तो होगा कि आपने पूरे एरे ही उठा लिया तो एक तो होगा ही होगा, बट बहुत सारे कंडीशन ऐसे होंगे, बहुत सारे एरे ऐसे होंगे जिसमें एक से ज़्यादा आपको ऐसे सेगमेंट बनाने के तरीके मिलेंगे। तो उन सब में हर एक जो मेथड है उसमें जो मैक्सिमम लेंथ है वो उसको थिकनेस बता रही है। तो ये, ये जो स्प्लिटिंग मेथड है इसमें ये मैक्सिमम लेंथ इसका क्या है सेगमेंट का थ्री, तो इस मेथड का में थ्री जो है इसका थिकनेस है। तो ऐसे जितने सारे तरीके होंगे आपको स्प्लिट करने के, उन सब तरीकों के मैक्सिमम जो थिकनेस है उसका मिनिमम बताना है मुझे, ठीक है।
चलो इसी एग्जाम्पल से समझता हूँ यार, आपको समझाता हूँ ढंग से, ठीक है। तो इसको करते हैं ऊपर, ओके, यहाँ पे देखते हैं क्या एरे था, 55, 45 एंड 30, 30, 40 एंड 100। तो एक देखो, एक यही पूरा सेगमेंट ले लो तो क्या होगा, एक पूरा का सम 300। तो यहाँ पे क्या होगा, इसका थिकनेस जो है वो आपका क्या है, मैक्सिमम, तो मैक्सिमम एक ही है जो कि 6 है। आपने ब्रेक किया इसको, ठीक है, ब्रेक किया 30 30 40 एक, और यहाँ हो गया 100। यहाँ पे मैक्सिमम 3 है, तो इसका थिकनेस, इसका थिकनेस क्या हो गया, ये 3 हो गया। अब 3 और 6 दो तरीके यहाँ पे हो रहे हैं, तो इसका मिनिमम क्या होगा, 3। ओके, तो ये आपको बतानी है। एक और एग्जांपल आपको समझाते हैं यहाँ पे, four, four times four, sorry one and then four, four, four times one and then four. देखो इसका सम हो गया 16, एक है कि पूरे अपने ले लिया तो ये थिकनेस होगा। एक मैं बता रहा हूं कि ऐसा करो, 4 है, एक में 1 2 3 4 ये कर दो और यहाँ पे 4, तो इसका थिकनेस क्या हो गया, इसका लॉन्गेस्ट 4। और एक मैंने बोला कि ठीक है ऐसा करो ऐसा करो और इस 1 एंड 1 एंड 4 कर दो। अब देखो दोनों का 3 3 आ रहा तो थिकनेस 3। अब इन दोनों तीनों का मिनिमम क्या होगा, 3, तो यही है थिकनेस आपका, सॉरी ये आपका फाइनल आंसर है। ओके ओके, अब ये आपको समझ में आ गया। अब इसके सॉल्यूशन की तरफ सोचते हैं, इसको solve कैसे करेंगे, राइट। देखो पहला चीज, एक आपके पास आंसर हमेशा होने वाला है, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या हो रहा, ये एरे लेट सपोज है, ठीक है, लेट सपोज ऐसा है। अब क्या होगा, जब भी आप जो होगे, आप लेट सपोज इसका टोटल सम जो है वो मैं रख लेता हूँ सम नाम के वेरिएबल में, आपका टोटल सम जो है कैसा ऐसा 50 है 60 है ऐसा कुछ है। अब आप क्या करोगे, आपको क्या करना है, मिनिमम लेना है जो भी थिकनेस है उसका। तो सबसे पहले तो ये जानो कि थिकनेस कैसे निकालें हम, ठीक है। तो लेट सपोज कि यहाँ से मैं बात कर रहा हूँ, तो आप फर्स्ट, क्योंकि कंसेक्यूटिव एलिमेंट का सीक्वेंस बन, सेगमेंट बन रहा है, तो अब हम फर्स्ट एलिमेंट से अगर हम चूज कर रहे हैं, अगर क्या है फर्स्ट एलिमेंट से ही आपको चूज करना है, फर्स्ट एलिमेंट से चूज करोगे एंड किसी पर्टिकुलर इंडेक्स तक जाओगे, लेट सपोज यहाँ तक गए, तो यहाँ तक का जो सम होगा, लेट सपोज अगर आप इसको चाह रहे हो कि हम ऐसा करें कि इसको एक सेगमेंट के रूप में हम देखना चाह रहे हैं, तो इसका लेट सपोज आपका जो सम वन अगर बनता है, ठीक है, सम वन बनता है, तो ऐसे ऐसे बहुत सारे सेगमेंट होंगे। आपके मन में तो यही है कि भाई ये जो सेगमेंट एक सेगमेंट है हमारा, तो ऐसे बहुत सारे सेगमेंट होंगे जिनका सम, टोटल सम जो होगा वो सम होगा, ठीक है। तो बेसिकली ये होगा, ये सेगमेंट तभी बन पाएगा यहाँ तक का अगर ये परफेक्टली डिवाइड कर पाए टोटल सम को। ये, ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि सम वन यहाँ पे है और सेगमेंट होंगे उनका भी सम वन सम ही होगा, क्योंकि सम इक्वल करना है मुझे, फिर सम वन होगा और इस तरह कुछ होगा और टोटल सम हमारा सम होगा। तो इसको लिख सकते हैं sum one into sum y number of segment equal to sum, means y equal to sum by sum one. आप समझ गए, यहाँ पे परफेक्टली डिविजिबल वाला केस है, ठीक है। जैसा कि आप ऊपर एग्जाम्पल अब देखो, इसमें इस वाले एग्जाम्पल में देखो फोर, इसका टोटल सम कितना है बारह, जहां पे मिला फोर, तो ये एक वैलिड सेगमेंट बनने के लिए रेडी है, इसको मैं वैलिड सेगमेंट बना सकता हूं। अब आगे का मुझे नहीं पता कि बनेगा या नहीं बनेगा, लेकिन ये अकेला एक सेगमेंट बन सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे फोर है एंड पॉसिबिलिटीज है कि फोर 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 की सेगमेंट मुझे मिल सके, तो चार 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 तीन सेगमेंट मिलेगा, बारह हो जाएगा, ठीक है। ऐसा होता है कि ये ये सेगमेंट जो है पांच सम होता, तो अब क्या कोई भी कुछ कर देते, इसको अलग सेगमेंट बना पाते? नहीं होता। क्यों? क्योंकि पांच अगर एक हो गया तो दूसरा कोई ऐसा होगा जो पांच के अगर इक्वल भी हो गया, हो ही नहीं पाएगा, पांच के इक्वल हो ही नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि परफेक्टली डिवाइड नहीं कर रहा बारह को, तो फैक्टर वाला केस नहीं है, तो इक्वल हो नहीं पाएगा, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब आपने देखा कि चलो यहाँ पे सम वन बना एक बना सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ होगा कि इससे आगे जाने पर एक ये सेगमेंट बन रहा होगा। लेट सपोज इसका सम टू है। अब आपको, आपके पास प्रॉब्लम ये है कि आप किसको चूज करोगे, इस वाले सम वाले सेगमेंट को और आगे बढ़ोगे, या इस वाले सम के सेगमेंट को, या इसके सम को सेगमेंट को और आगे बढ़ोगे, या हो सकता है कि एक और ऐसा यहाँ पे मिल जाए, ठीक है, और यहाँ तक ये थोड़ा आगे तक जा रहा और ये इसका सम जो है सम थ्री है, ठीक है। तो आप कैसे बढ़ोगे? बढ़ना कुछ नहीं है। फिर ऐसे अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो देखो, मैं फर्स्ट एग्जाम्पल जो आपको एग्जाम्पल मैंने ऊपर जो लास्ट वाला बताया है वही वाला एग्जाम्पल लेके आपको समझाता हूँ, समझ जाओगे। Four one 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 and four, twelve है सम। मैं आगे बढ़ना शुरू किया यहाँ से, सम अभी फोर है, मैंने देखा twelve by four equal to zero हो रहा, मीन्स डिविजिबल है। मैंने कहा कि ये एक सेगमेंट है हमारा, इसको गंदा नहीं करते, मैं एक नया लिख देता हूँ। ओके, ठीक है, four one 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 and one and four. अब यहाँ तक मैंने एक सेगमेंट बना दिया, एक सेगमेंट हो गया और अपनी काउंटिंग यहाँ पे वन थी तो अभी तक अपनी जो है वो काउंटिंग वन चल रही है। मैक्सो की अगर बात करें जो थिकनेस है अपना तो वन चल रही है। यहाँ पे आए तो सम हमारा जीरो हो गया, काउंटिंग भी अभी हमारा जीरो हो गया। अब हम यहाँ से देखेंगे क्योंकि ये फोर सम था तो अगला जो भी सेगमेंट लेंगे आप फोर फोर पे लेंगे, तो ये फोर सम जो है वो मुझे कहीं ना कहीं स्टोर चाहिए, ठीक है। तो ये मेरा फोर सम का एक सेगमेंट मिला फिर से। तो मैंने यहाँ पे देखा मैक्सिमम फोर है तो अभी थिकनेस हमारी इसकी फोर हो गई है। और फिर आगे देखा मैंने यहाँ पे गए फिर से फोर आया, ठीक है, तो फोर हो गया। तो ये भी है, यहाँ पे थिकनेस वन है। तो इसके लिए अगर हम टोटल देखें इसका मैक्सो जो कि फोर है, यहाँ पे थिकनेस हमारा फोर आया। और हम देखेंगे कि ये लास्ट वाला एलिमेंट तक का लेने के बाद हमारा ये जो लास्ट वाला एलिमेंट है इसको इंक्लूड करते हुए एक सेगमेंट बन रहा है। ऐसा नहीं है कि कोई एलिमेंट बचा हुआ रह गया, ठीक ठीक है। अब दूसरा तरीका इसमें चार एक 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 एंड चार, मैं यहाँ से बढ़ा चार तक तो मैंने कर लिया था, अब मैं अगले एलिमेंट के साथ देखूंगा। पाँच नहीं डिविजिबल हो रहा, छः डिविजिबल हो गया। फिर मैंने बोला कि अब जो भी सेगमेंट मैं लूंगा अब छः लेंथ छः सम वाला लूंगा, तो यहाँ पे अभी हमारा थिकनेस थ्री है। यहाँ पे काउंटिंग जो अभी आई होगी यहाँ पे जीरो कर दिया मैंने, सम को जीरो किया और आगे बढ़ा। फिर मैं देख रहा हूँ अब यहाँ पे फिर से सेगमेंट छः का है, सॉरी सम छः का सेगमेंट एक बना, ठीक है, और यहाँ पे भी थिकनेस थ्री है, ठीक। और यहाँ पे देखो इसको इंक्लूड करने के बाद कोई भी एलिमेंट नहीं बच रहा है, तो यहाँ पे थिकनेस थ्री आ गई। दूसरा तरीका एक और इसमें जो है, अब तक हमने यहाँ तक देख लिया है, अब इसके बाद देखेंगे चार तीन सात नहीं डिविजिबल है, आठ नहीं डिविजिबल है, आठ चार बारह डिविजिबल है। तब जो भी सेगमेंट लेंगे वो बारह लेंथ का सम, बारह सम वाला सेगमेंट लेंगे, ठीक है। तो और आगे कुछ एलिमेंट नहीं है तो अपना लूप यहीं पे एंड करेगा। और यहाँ पे थिकनेस छः है और यहाँ पे छः है। अब इन तीनों का मिनिमम हम ले लेंगे, जैसा मैं मैं समझाया जैसा एक्सप्लेनेशन में वही सेम चीज़ है, जो क्वेश्चन बोल रहा वही सेम चीज़ आपको करना है। एक तरह का ये ब्रूट फोर्स अप्रोच है। तो इन तीनों का जो मिनिमम है वो थ्री है और यही आपका ऑप्टिमल आंसर है। तो बेसिकली क्या हो रहा है, हर एक पहले मैं सेगमेंट पहले डिफाइन कर रहा हूँ कि क्या इस लेंथ का सेगमेंट पॉसिबल है। तो आपने जैसे ही देखा कि एक लेंथ, एक सम जो है मिल गया ऐसा जो डिवाइड कर रहा है, तो इतने सम का ही सेगमेंट मुझे अब आगे खोजना है। तो इस सम का सेगमेंट आगे खोजते गए और जहां पे ऐसा कुछ होता है कि हमारा सारा एलिमेंट जो है किसी न किसी सेगमेंट में इंक्लूड हो गया और उस लेंथ, उस सम का सेगमेंट मेरे कंटिन्यूअसली मिल रहे हैं, तो वहां पे मुझे एक वैलिड केस मिला ये।
और इस वैलिड केस के साथ जो इसका थिकनेस आएगा वो मुझे रखना है दिमाग में, मतलब कहीं ना आप चाहे तो स्टोर करके एरे में रखो। मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ मिनी जैसा, जहाँ पे मिनिमम रखना है, तो कुछ नहीं तो एन, इसके लिए मैं चेक ही नहीं कर रहा हूँ। और चेक भी करना है तो मैंने पहले ही एन को बता दिया कि चलो कुछ नहीं होगा तो अपना एन लेंथ तो है ही, जो कि हमें पता है, ठीक <clears throat> ठीक है। और हर बार इसके साथ मिनिमाइज करता हुआ चला जाऊंगा, ठीक। अब मैं आपको कोड ऐसे दिखाता हूँ और उसके बाद आपको बेहतर ढंग से समझ में आएगा। ओके, सो ये आपका थर्ड क्वेश्चन का कोड है। तो बेसिकली इनपुट ले लिया मैंने यहाँ पे, इनपुट लेने के बाद सम टोटल निकाल लिया और आईथ पोजीशन से बात कर रहा हूँ। तो फर्स्ट ये इंडेक्स में एल के जैसा बात कर रहा हूँ इसको कि एल मैंने डिफाइन किया फर्स्ट सेगमेंट का, तो टेम्प में सम रख रहा हूँ फर्स्ट सेगमेंट के लिए, ठीक है। और काउंटिंग भी रख रहा हूँ यहाँ पे। जैसे ही मुझे एक सेगमेंट का सम जो है वो टोटल सम को डिवाइड करते हुए दिखा, तो मैंने एक एक बना दिया ये सेगमेंट को एज ए बेस बना दिया। अब जो भी आगे सेगमेंट बनेंगे उनका सम इसी के इक्वल होना चाहिए। तो छः, तो ये सम हमारा टेम्प में स्टोर है और आगे उसके नेक्स्ट एलिमेंट से मैं सर्च करूंगा आगे तक। और इस आ, आ, अब आगे चेक करने के लिए मुझे यहाँ पे फिर से मुझे सम चाहिए, तो पर्टिकुलर सेगमेंट का सम लेगा और उसकी काउंटिंग रखने के लिए काउंट चाहिए, ठीक। तो temp count and temp sum है, लेता चला गया। और जो भी जैसे ही सेगमेंट का सम जो है वो हमारे इस सेगमेंट के सम के इक्वल आया, मैंने यहाँ पे इसको जीरो किया, इसको जीरो किया और इसको मैं मैक्सिमाइज किया। तो ये मैक्सिमाइज जो टेम्प मैक्सो जो आपको है वो बेसिकली आपका क्या है, ये आपका थिकनेस बता रहा है यहाँ पे। तो इस सेगमेंट का थिकनेस सारे हर बार चेक करेंगे और उसको मैक्सिमाइज करते जाएंगे, तो इसका जो मैक्सिमम होगा वो थिकनेस निकल के आ जाएगा, ठीक। तो सारा चेक करने के बाद मैं चेक करूंगा temp sum equal to zero है कि नहीं। ये क्यों? ये इसलिए ताकि सारे एलिमेंट अगर ये यहाँ से आएगा जीरो कब आएगा, जब सारे एलिमेंट ये हो गए होंगे, यहाँ पे ऐसा आ गया होगा। अब आप बोलोगे एलिमेंट ही जीरो है तो, तो आपको क्वेश्चन में लिखा है सारे एलिमेंट पॉजिटिव इंटीजर हैं, ठीक है। तो देखो वन से शुरू हो रहा, जीरो तो है ही नहीं यहाँ पे, तो वो पॉसिबिलिटीज नहीं है, ठीक। तो यहाँ पे ही जीरो होकर आ रहा होगा, मतलब सारे एलिमेंट इंक्लूड हो चुके हैं सेगमेंट में, तो अपना तभी हम मिनिमाइज करेंगे। वो एक वैलिड स्प्लिटिंग मेथड बनी यहाँ पे, तो मैं मिनिमाइज कर लूँगा वैल्यू। मिनिमाइज करने के बाद बस मिनी आपको प्रिंट कर देना है, ओके।
सो, इस वीडियो में इतना ही था एंड आई होप आप मेरा एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आया है। एंड कुछ लोग कमेंट में बोल रहे हैं कि आप कॉन्टेस्ट के बीच में वीडियो बनाते हैं तो ऐसा नहीं है। वीडियो बनाता हूँ मैं बट मैं अपलोड नहीं करता वीडियो को ठीक है? तो ये वीडियो कॉन्टेस्ट ख़त्म होने के बाद ही अपलोड होगा और मैं इसको स्केड्यूल करके रख देता हूँ। तो ऐसी चीज़ें नहीं है कि मैं चीटिंग जैसा कुछ काम कर रहा हूँ यहाँ पे ठीक है? सो, एक एक तो अच्छा ये है कि आप लोग ऐसे चीज़ों को देख रहे हो एंड उसके बारे में बोल रहे हो तो बहुत सही है बट हाँ मैं ऐसा अपने चैनल पे नहीं करता ओके सो इस वीडियो में इतना ही था एंड इस क्वेश्चन का लिंक कोड का लिंक एंड telegram channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो आप जाकर देख लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till now bye bye.